नमस्कार, स्वागत है आप सभी का वृषभ राशि वालों का इस बहुत ही स्पेशल वीडियो में। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप और सभी ज्योतिष प्रेमियों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस ज्योतिष के चैनल में। जिनको ज्योतिष में रुचि है उनको बड़ा ही मजा आने वाला है और बहुत ही बढ़िया वीडियो होने वाला है। वृषभ राशि वालों के लिए तो खासकर, क्योंकि उन्हीं का वीडियो है, पर जो दूसरे लोग हैं वो भी अगर देखेंगे और ध्यान से समझेंगे एंड तक तो सीखने को या जानने को जरूर कुछ मिलेगा, ऐसा मेरे को लगता है। अगर कुछ गलत हो इसमें तो कोई बात नहीं है, कमेंट करके बताइएगा कि आपको इससे कुछ सीखने को मिला या नहीं मिला। तो देखिए, एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना होने जा रही है। शनि और मंगल का मिलन होगा। शनि और मंगल मिलेंगे। शनि कौन है? भूमिपुत्र हैं, पेशेंस को दिखाते हैं, धैर्य को दिखाते हैं, दुख और पीड़ा के कारक हैं। The sorrow of the काल पुरुष इज सैटर्न। वहीं मंगल की बात करें तो मंगल कौन है? देखिए, मंगल एकदम अपोजिट है। विद्युत कांति संप्रभम, विद्युत जैसी जिसके अंदर ऊर्जा हो, जो ऊर्जा के भंडार हैं, जिन्हें रुकना आता ही नहीं। और शनि कहते हैं भैया हमको चलना नहीं, तो ये तो बड़ी दिक्कत होगी। ये कुछ ऐसे हो गया जैसे जो बम होता है ना, बम चलता हुआ और वो एकदम बुझ जाए, अब फिर कुछ पता नहीं कब फट जाएगा। एक असहज स्थिति हो गई आपकी, है ना, बड़ी अजीब सी स्थिति हो गई। कर्म फलदाता शनि और ऊर्जा शक्ति के प्रतीक मंगल। ये कुछ ऐसे भी होगा जैसे कोई किसी का दबा हुआ गुस्सा होता है ना, आपने किसी को कुछ कह दिया पर वो आपसे उस समय कुछ कह नहीं रहा एक बार, तो फिर दूसरी बात थी, पर उसके अंदर ना एक गुस्सा भर चुका है, अब पता नहीं कब फट जाए, और जब फटेगा तो कमाल कर देगा। अब ये भी इस बात सांकेतिक है ना, ये, ये भी दिखाता है एक विशाल एनर्जी, बहुत विस्फोटक एनर्जी उस भाव में इकट्ठी होगी जहां शनि मंगल रहेंगे, जहां दृष्टि जाएगी, और अगर उसको चैनलाइज कर दिया जाए तो बहुत बड़ा काम किया जा सकता है। और अगर वो असमय अजगह कहीं फट जाए तो फिर उससे बड़ा एक्सीडेंट भी हो सकता है। इसीलिए शनि मंगल एक्सीडेंट को भी दिखाते हैं। पर आपके केस में ये जो युति होगी कहां पर हो रही है? कुंभ राशि में हो रही है। 15 मार्च से 23 अप्रैल तक हो रही है। चंद्र राशि के लिए वीडियो है, पर लग्न वाले भी देखेंगे तो ऐसा नहीं असत्य होगा, क्योंकि भाव तो उनके भी लग्न से वही होते हैं। पर आपके लिए जो राशि, जो योग बन रहा है, कहाँ बन रहा है? दसम भाव में बन रहा है। अब ये दसम भाव आप ध्यान से देखोगे तो इस पर मंगल दिग्बली है। मंगल यहाँ पे अच्छा रिजल्ट देते हैं, मंगल का रिजल्ट बढ़िया आएगा आपका यहाँ पर। शनि की खुद की राशि है तो शनि भी प्योरिटी देंगे किसको? मंगल को। तो ऐसे में बिजनेस में तो आपको लाभ हो जाएगा, फॉरेन से भी आपको लाभ होने की संभावना यहाँ पे बनती है। यात्रा आपकी हो सकती है, कर्म क्षेत्र बदल सकता है, ट्रेवल हो सकता है, पर वो सब आपके लिए अच्छा रहेगा। मंगल के लिए चीजें नॉर्मली बढ़िया रहेंगी। और एक बात भी है कि तीन छह दस ग्यारह जो उपचय भाव हैं, इन भावों में एक अद्भुत क्षमता है मेलेफिक्स को, इनकी ऊर्जा को हैंडल करने की। उसी तरह से दो चार पांच नौ, ये सौम्य भाव है ना, सातवां पहला, इनमें वो कैपेबिलिटी नहीं है कि इस तरह की एनर्जी को बैलेंस कर सकें। तो आपके लिए आप लकी हो, तो मुबारक हो आपको, बहुत बढ़िया योग बन रहा है कहीं ना कहीं। पर बैलेंस करना है मतलब प्रयास तो है ना, इस पे संघर्ष योग है, बारूदी योग है, विस्फोटक योग है। तो अगर आपने इसको गुस्से में आ गए, आप आपने बॉस से ही लड़ाई कर दी, या माता है अपने मित्रों से कुछ कह दिया, क्योंकि यहां से सीधी दृष्टि कहां आ रही है, चौथे भाव पर आ रही है, तो घर भूमि वाहन खरीदने का योग तो जरूर बनेगा, पर उसमें कुछ ना कुछ बहसबाजी, कुछ ना कुछ ऑब्स्टिकल भी होगा, क्योंकि शनि की तो आदत ही है कि पहले रुलाते हैं ताकि आंखें साफ हो सके। जब हम रोते हैं तो आंखें साफ हो जाती है ना, जिससे कोयला होता है जब वो दबता है दबता है दबता है, बहुत दिन बहुत प्रेशर में रहता है तो हीरा हो जाता है। तो शनि मुसीबत लाते जरूर है, पर उनका जो अंततः प्रयास होता है वो शुद्धता का होता है, तो उस हिसाब से तो ठीक है। पर किसको ये प्रेशर पसंद होता है, किसी को ये मुसीबत पसंद होती है, तो वहां ये इस चीज का ध्यान रखना पड़ेगा कि चौथे भाव पर तो इनकी दृष्टियां थोड़ा मन को तो अशांत करेंगी ही करेंगी शनि और मंगल की। इसके साथ अब शनि और मंगल की जो चौथी दृष्टि है वो कहां पर आएगी, पहले भाव पर आएगी। जल्दबाजी आएगा आपके अंदर, ऊर्जा रहेगी, पर गलतफहमी में, जल्दबाजी में, गलतफहमी में, कुछ करने की चाहत में, किसी चीज को पाने के चक्कर में आप गलती कर सकते हो। हनुमान जी की पूजा ऑफ कोर्स एक अच्छा रेमेडी है, पर सबसे ज्यादा धैर्य, पेशेंस जो रख पाएगा, समझदारी से काम लेगा। कहते हैं धैर्य जो है ना वो मन की दृष्टि है, जो प्रेशर में बहकता नहीं है और जल्दबाजी में एक्शन नहीं लेता, सोच समझ के सही समय पर ही एक्शन लेता है, वो मंगल का अच्छा उपयोग कर सकता है। इसीलिए मंगल किसकी राशि में उच्च के होते हैं, शनि की राशि में, क्योंकि शनि क्या है, धैर्य है। पर शनि मंगल की राशि में नीच के हो जाते हैं। कर्म है भैया, आप कर्म को जल्दबाजी में करोगे, गुस्से में करोगे, क्रोध में करोगे, तो क्या रिजल्ट आएगा, गलत रिजल्ट आएगा। और शनि कर्मा है, यहां पर भी यही एक्शन आपको फॉलो करना है। अगर कर्मा का आपको रिजल्ट लेना है तो धैर्य बना के रखना पड़ेगा, प्रेम बना के करना पड़ेगा, तो फिर चीजें रिजल्ट हो, रिजल्ट ठीक ही आएगा, कुछ खास डरने की दिक्कत नहीं है। जन्म स्थान से दूर जाने के सोच रहे हैं, हेल्प करेगा आपको। माता का स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। संतान के साथ प्रेम में, आपस में, रिश्तों में थोड़ी सी खटास आ सकती है, क्योंकि मंगल की जो आठवीं दृष्टि है वो कन्या राशि पर आ रही है। एक तो कन्या मंगल और बुध की ज्यादा बनती नहीं है, क्योंकि बुध तो रहे बुद्धि जिसको प्लानिंग करनी होती है, और मंगल जल्दबाजी में है, तो इसलिए बुध की और मंगल की ज्यादा जमती नहीं है, और मंगल की दृष्टि वहीं आ रही है। तो प्रेम में भी यही हो सकता है कि आपकी पत्नी या आपके पति कहें भैया ऐसे करना, अभी मत करो, कल करेंगे, थोड़ा धैर्य रखो। आप कहोगे यार कहाँ कल परसों के चक्कर में पड़ रहे हो, अभी करो, या ऐसे ही करना है, और बहसबाजी हो जाए, इसकी पॉसिबिलिटी है। पढ़ाई लिखाई में भी जल्दबाजी में पूरा डिसाइड करे बिना, मन कर रहा है बस यही पढ़ना है, पढ़ लिया यही, जबकि आपको पहले देखना था क्या क्या पढ़ना है, प्लानिंग करनी थी और उसी को पढ़ना था। तो उस चीज का अभाव अगर होगा, जल्दबाजी में चीजें हो जाएंगी तो नुकसान में आप जा सकते हो, पर अदरवाइज आपके लिए भी ये योग अच्छा बन रहा है, भले ही विस्फोटक योग सही, भले ही बारूदी योग सही। तो ये था वृषभ राशि के लिए मेरा शनि मंगल का जो एक कह सकते हो कि बहुत ही स्पेशल योग बनाया, उसका विवरण। अगर आपको पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर भी जरूर कीजिएगा, और अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है ये, ये चैनल तो सब्सक्राइब कीजिएगा। आपने अंत तक वीडियो देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।